जैहें डिफेंस इस्पारेंड मैं जिवेश कुमार आपका स्वागत करता हूँ डिफेंस अड़े 24-7 पर तो सभी का विलकम है आपका डिफेंस अड़े तो सभी लोग में खाल से आ गए होंगे आज से हम एफकेट की शुरुआत कर रहे हैं रज़त कंबोज जियां वेरी सभ को मेरा प्यार भरा नमस्कार तो सभी लोग बता दीजे कौन कौन है क्योंकि मेरे को अभी यह नहीं पता कि किते बच्चे अभी आप देख रहे हो गुड इवनिंग भागे शरी अजे तो यह आप लोगों के लिए तो जिन्नोंने बैच परचेस कर लिया उनके लिए नहीं लेकिन जिन्होंने बैच परचेस नहीं किया है तो उनके लिए लास्ट आफर है अगर आप अपने फ्रेंड डिलेटिव को बताना चाहे तो इनके बारे में आप इसने जरूर बता दीजेगा ओके तो आगे हम लेक्चर की शुरुआत करते हैं लेक्चर की शुरुआत जो क करते हैं आज पहले मैं डिसकस करूँगा आप सभी के सामने कि एफकेट 2020 का जो एक्जाम अभी 23-24 फरवरी के हुआ था इसमें कैसे कैसे कोश्चन्स आयते तो देखो अगर मैं एनलेसिस करो कि 2020 का जो पेपर हुआ था जैहिन सभी को मही तरफ से तो 2020 में जो पेपर हुआ आपका एफकेट का उसमें कई तरीके से कोश्चन आयते हैं जैसे how many players in the covered team यानी एक पॉइंट आपको ध्यान यह रखना है कि एक एफकेट में कुछो कोश्चन्स का टाइप है एक टाइप फरस्ट हम ऐसे केटेगराइज करके पढ़ेंगे टाइप फरस्ट क्या है नंबर number of players अब आई session को जरा like जरू कर देना और से share जरू कर देना number of players in the games अब वो कोई सभी games हो सकता है अब वो कोई सभी games हो सकता है अब बलकि मैंने कबड़ी वाला तो नहीं कराया था लेकिन मैंने बाकी सब के आपको कराया थे फिल type second जो आप देख रहे हो यहां पर चीक है type second वो क्या था ये दोनों जो question question number three or question number four question number two or question number three ये मेरे YouTube classes के question है ये कौन से YouTube classes के मैंने बच्चों को अच्छे से कराया था एक तो इसमें पूछा था कि G7 country कौन से नहीं है मैंने आपको बताया था कि G7 country कौन सी है जो developed donation है यानि विक्सित देश है उन्हें G7 countries कहते हैं और international civil aviation का headquarter आपको बताया था ये आपका Montreal में पढ़ता था कहां पें Montreal में Montreal जो आपका किसमें पढ़ता है Canada में और Canada भी G7 का एक member country ध्यान रखेगा G7 देश इस वक्त कोरोना की महार से सबसे ज़्यादा गरसेत है G7 जो देश है कोरोना की महार से सबसे ज़्यादा गरसेत है तो एक बार कमेंट करके बता दीजे कौन-कौन लाइव है जल्दी से मौसम हो गया क्या आपके यहां पर भी बारिश का मौसम हो गया फटाफट ठीक है जल्ली बताईजेगा Australia नहीं ती जी नहीं हाँ very easy type question थे लेकिन जब examination करते हैं तो यह tough question बन जाता है हमारे यहां दिल्ली में तो भाई बारिश शुरू हो गई है ठीक है फिर उसी तरीके से कहा था कि सांची स्थूप यानि देखो type first हो गया number of players यानि sports related sports sports static gk से मैं बोलूँगा इसे क्या बोलूँगा sports static gk ओके sports का static gk हो गया second है यह आपका international organization और जित्ती भी मैंने आपको international organization कराई थी organization कराई थी उस पे question आता है चलो आपको ना कुछ मैं अभी ना एक थोड़े से मैं बताता हूँ हाँ ओके पूजा लाइव clear and audible ओके तो देखो कुछ international organization के मैं आपको tips बता देता हूँ तो उसे ध्यान रखेगा देखो सबसे पहले मैं बात करूँ जो question आते हैं न वो जिनीवा पर आते हैं किस पर आते है जिनीवा इसका चाहतों आप screenshot ले लीजएगा यह मैंने कराया भी तो जिनीवा में न सबसे पहले तो दिहन रखे अभी जो सबसे ज़्यादा आप जिस संस्था का नाम लेते हैं न पूरे विश्यो में इस वक्त सबसे ज़्यादा लिया जा रहा है वो किसका लिया जा रहा world health organization किसका संस्था का नाम लिया जा रहा world health organization और अभी थोड़ी द दुनिया eradication के दोर पर खड़ी है भारत ने एक आशा की जोती दिखाई है मैं मानता हूँ भारत में अभी जो कोरोना के cases है वो 500 को cross कर गए है ठीक है वो 500 को cross कर गए है लेकिन अगर हम भारती है जो है न हम सबसे बहतरीन लोग हैं इस पूरे विश्व में हमेशा कहता हूँ ह हम सबसे निराले हैं, तो अगर हम इस social distancing, तो आप मेरे messenger हो, social distancing को जरा थोड़ा, आप अपने और अपने आसपास के लोगों में इसको follow करवाओ, अपने और अपने आसपास के लोगों में इसे follow करवाओ, ठीक है, हाँ, बिलको लवीना, FK2 की classes starts from today, today I am going, I am discussing the paper which was held on 23rd and 22nd of February 2020, okay, तो social distancing को थोड़ा पर्मोट करें, ताकि इस, जो इस virus का spreading है, वो थोड़ी कम हो सके, ओके चली आते हैं, जीनिवा में, एक तो किसका headquarter है, आपका WHO का, फिर जीनिवा में, आपका World Intellectual Property Organization, WIPO का भी headquarter है, देखो, WW, फिर जीनिवा में, फिर जीनिवा में, एक और का headquarter है, उसका है WTO, World Trade Organization, डबलू, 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 प्लीज, रिमाइंड ऐसे रखनेगा, फिर उसके बाद, जीनिवा में, एक और पढ़ता है, Red Cross, तो ये main headquarter है, जो जीनिवा में पढ़ते हैं, जीनिवा आपका किस में पढ़ता है, स्विट्जर लेंड में पढ़ता है, किस में पढ़ता है, स्विट्जर लेंड में पढ़ता है, जीनिवा के बाद, जो सबसे ज़्यादा headquarter आपके पढ़ते हैं, वो आपके पढ़ते हैं, किस में पढ़ते हैं, वो किस में पढ़ते हैं, वियना में पढ़ते हैं, आपको मैं कुछ questions भी कराऊंगा, बस यह मैं वियना यह लिख दू, बारिश काफी तेज हो रही है हमारे area में, very heavy rain, आपके यहां भी काफी बारिश हो रही है, यह जो भी W और O से शुरू हैं, वो बिलकुल जीनेगा हो, ध्यान से सुनेगा, और इसके बाद आता है वियना, वियना जो है न सबसे, वियना, वियना यहां पर, वियना सबसे महेंगी city है पूरे world में, और इसका एक और में rank में top करते हैं, वियना में दो international organization के headquarter है, एक पहला international atomic energy association, और oil producing and exporting countries, फिर रोम, रोम आपका जो पड़ता है, रोम में आपका food and agriculture organization का headquarter है, और पैरिस, पैरिस में आपका UNESCO का headquarter है, ओके, पैरिस आपका किसका headquarter है, UNESCO का, येस लविना, Australia is the capital of Vienna, ओ सरी, Vienna is the capital of Australia, और किसका है, UNESCO का, ओके, so these are the some important headquarters, जो आपको tips पर याद रखने चाहिए, जो मैं glasses कराता हूँ, उसमें मैं आपको, इसी तरीके से international organization के उपर, एक separate मैंने lesson तयार करा है, तो अब देखते हैं, पीछे चलते हैं, जो मैं बात करना था, तो पहला दो तो international organization से हो गया, फिर देखो, ये question तो repeat हो गया, फिर ये जो है, ये आपका history से, तो ये आपका Buddhism से संबंदित है, और Buddhism से संबंदित है, तो ये आपका Ashok से relation होगा, फिर वेस्ट और Bengal, ये आपका geography का question है, ये आपका कोश से related है, geography से related है, राजस्थान में मौसम के लिए रहे हैं, वैसे बारिश होनी नहीं चाहिए, लेकिन ये बारिश इस वक्त दिल्ली म काफी तेज हो रही है, और इससे गहों की फसल को काफी नुकसान है, ये बुलंड शेयर का जो इलाका है, और बागपत, मुझफ़न अगर, अगर वहाँ ये बारिश पहुच रहे हैं, तो जो गहों की फसल हो, साफ खतम हो जाएगी, फिर मैंने आपको किरकेट पे भी question करा है, या आशिन मरसिंट किसे है, greater circle, ये सारे मैंने आपको questions ना एके करके कराएवे हैं, तो चलिए, समय को waste ना करते हैं, मैं आपको questions कराता हूँ, तो देखते हैं, चलिए, तो number of players in ice hockey team, तो जल्दी से बताएगा कि ice hockey team में कितने players होते हैं, ये question ना कई बार examination में पूछा ज जा चुका है, number of players in ice hockey team, जल्दी से बताएगा, number of players in the ice hockey team, जल्दी से इसका अंसर बताएगा, SSC के लिए भी important है, हाँ भाई, इसमें कुछ questions, मतलब इसका 60% part SSC के लिए important होगा, ओके, CHSL के लिए भी, जैसे C can I do toffee, जल्दी, जी हाँ, अजे, पहले cricket जल्दी से आंसर बताओ, number of players in ice hockey team, जल्दी से आंसर बताएगा, ये six का आपने आंसर बताया, जो कि बिल्कुल सही ह देखो, जो number of players है, ice hockey में होता है, six, एक होता है आपका goal की पर होता है, बाकी पांच क्या होता है, दो right defense में होता है, दो left में होता है, और एक center forward होता है, ओके, तो किते होता है total, six players होता है, और session को जड़ा share करो, like करो, अगर आपको अच्छा लग रहा है ना session, तो please share it and like it also, okay, और ये जो national sports है, ये Canada का, Canada का क्या है, national sports है, ध्यान रखेगा, ये Canada का क्या है, national sports है, okay, very good, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले question क्यों और, A-force, Y-group के लिए भी important है, yes, Nichols है नहीं, उसमें भी इस तरीकी question आते है, larkos, ये lacros, बसे इस तो lacros बोलेंगे, इससे क्या बोलेंगे, lacros, ये आपने poker and movie देखे होगी ना, तो उसमें वो, जब John Abraham बताता है, तो lacros satellite बोलता है, lacros, जो satellite, lacros का मतलब है, किसी चीज को पकड़ ने, तो lacros, जो है, ये किस देश का राष्टे गेम है, जल्दी से बताएगा, lacros, पूजा बेटा, जल्दी से बताओ, अंकित कुमार मंडल, okay, हाँ, daily मेरी class, 4 बजे होगी, daily मेरी class, सुबह मेरी class होगी, आपकी, CAPF के लिए, और daily मेरी class होगी, आपकी, किस के लिए, शाम को चार बजे, F-Cat के लिए, ठीक है, तो lacrosse is a national game of which country, lacrosse कौन से देश का, प्रियंका ठाकूर काफी दिनों में, बिटा, okay, तो इसका answer है, Canada, देखो lacrosse का है, देखो, ये Canada का summer game है, ये क्या है, Canada का summer game है, okay, national game है, लेकिन ये national summer game है, okay, Canada का lacrosse, UK का तो national game, cricket है क्या क्यों, वहा The term jerk is associated with which sport, जो jerk term है, वो कौन से sport से related है, जल्दी बताएगा, सोनी का बालियान, good evening, the term jerk is associated with which sport, जल्दी से बताएगा, जो jerk term है, वो कौन से sport से related है, फटा-फट जल्दी से बताएगा, the term jerk is associated with which sport, okay, जो jerk term है, वो किस से related है, जल्दी बताएगा, the term jerk is associated with which sport okay question number 3 का आंसर बताए फटाफट okay question number 3 का A wrestling आंसर बता रहे हैं okay देखो jerk जो है न यह weight lifting से है इसमें दो तरीके की use की जाती है एक होता है आपका clean and jerk दो प्रकार की होती है और एक होती है snatch तो देखें यहां position में भी आपको दिखा रहे है snatch होता है कि एकदम सीदा उठा के उपर ले गए और clean and jerk है कि पहले उठाता है फिर bet के फिर उठाया जाता है तो तीन टाइप की होती है यानि दो टाइप की होती है snatch और clean and jerk okay Fcat का batch एक अपरेल से शुरू होगा my dear paid batches एक अपरेल से शुरू है अगर आपको purchase करना है तो आज आपके पास last day है Fcat store adda पर जाईएगा store.adda247.com पर visit करो Fcat का batch उसके search में डालो Fcat foundation batch क्या डालो Fcat foundation batch आप डालिएगा search bar में और जब batch आजाए उस पर U191 code को use करना और इस पर आपको discount मिलेगा वैसे भी आज हमें 20% already discount मिलेगा इसको use करके आपको total discount 25% हो जाएगा और आपको around 600 से 700 के बीच pay करना होगा इत्ता सस्ता आपको कहीं नहीं मिलेगा जिसमें आपको तीन मंस की extra validity और e-books भी मिलेगी टाइमिंग इसकी जो रहेगी वो दोपैर में रहेगी ठीक है लेकिन जो YouTube की classes है टाइमिंग तो हम बाद में बताएंगे टाइमिंग का उस बेच में लिखोगा लेकिन YouTube पे मेरी class YT session जो होता है वो मेंशे चार बज़े से पांच बज़े तक होता है लेकिन ये पूरा पांच बज़े तक नहीं करते हैं इसमें हम मुश्किल से मुश्किल तीस मिनट तक पढ़ पाते हैं ठीक है क्योंकि कई सारे बच्चों का कै करते हैं इसमें questions के answer देने पड़ता है काफी तेज दिल्ली में आंधी तूफान चल रहा है वही इस वक्त काफी तेज दिल्ली में आंधी तूफान चल रहा है first class तरीके से तो आप भी enjoy करिये आंधी तूफान वैसे ही इंडिया में तक कोरूना का पंगा चल रहा है ओके चलिए आगे बढ़ते हैं अगले question की और तो यहां पर एक चीज़ देखेगा राकी हल्दर जो वेस्ट बंगॉल से उन्होंने 64 किलो में national weightlifting को जीता है चलिए बैलेंडीर अवार्ड ये किस field में दिया जाता है पहले तो ये बताओ और ये किसे दिया गया बैलेंडीर अवार्ड किस field में दिया जाता है और ये किसे दिया गया जल्द जल्द बताईए बैलेंडीर अवार्ड किस field में दिया जाता है और ये किसे दिया गया जल्दी से अंसर बताईएगा अंकित कुमार येस U191 ये एक डिसकाउंट कोड ऐसे बिल्कुल यूज करिएगा ओके हाँ सेम हेर हेवी रेन बिटा बहुत तेज़ अरे मैं तो सोच रहा था अब कहना अब देखा वैसे न कहता है कि साइंस सबसे बड़ा है रिलिजन पर विश्वास नहीं करना चाहिए कुछ कर रहा है कल से शुरूर है माशक्ति के दिन तो कल सुबह सभी उठके माशक्ति के अरादना करना और कहना कि ये जो मानव जाती पर प्रकोप आ रहा है हे देवी मा आप आ गई हो इसका नाश करो इन देट्यों का नाश करो और जहां तक मेरा विश्वास है क्योंकि मैं मानता हूं कि ये जो सारी दुनिया है मैं बहुत पढ़ाई लिखाई करें लेकिन ये जो सारी जो ये दुनिया है ये ऐसे ही नहीं बनी ये कोई उपर है जिसने सारी दुनिया को बनाया है तो बिलकुल कल खतम हो जाना चाहिएगा तो कल से आप देखना ये चीज़े अब थोड़ी-थोड़ी खतम होनी शुरू होनी चाहिए बैलेंटीर आवार्ड आपका किस से रिलेटेड है ओके ये मेरा नमबर आप इसमेरे को मैसेच कर दीजेगा वैसे तो नमबर ना लिखेगा आप इसमे ये ग्रूप है gs with jivesh ये मेरा telegram ग्रूप है आप इसमेरे को मैसेच कर दीजेगा या खुद भी स्रुकर आइड हो जगेगा जी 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 तो इसका जो है ना इसमें जो देखो बैलेंडियर अवार्ड वैसे तो मैन के लिए लियोनीन मैसी को मिला है man के लिए लेकिन female के लिए मिला है ये Megan Rapini को, Megan Rapini कहां की United States की है और Leone Messi कहां का है Argentina का अच्छा, ये जो Kappa Trophy है, जो best player under age of 21 ये किसे मिला है, Magettis T. Lingett जो निदरलेंड के है, ठीक है और Yashini Trophy, ये किसे मिली है Allison Baker, जो best footballer, goalkeeper की होती है, किसकी होती है कम बच्चों ने करा है session को, like अभी काफी कम बच्चों ने करा है, कि येवल 10 like हुए है, चलो आगे बढ़ते है man kidding क्या है, अब मैं फटा फटे session को आगे ले जाता हूँ, man kidding क्या होता है, तो जो man kidding होता है न, इससे समझेगा कि जब runner जो cricket होता है, जब runner बोलर के बोल डालने से पहले ही, crease छोड़ देता है, तब बोलर के पास ये, एक अधिकार होता है, कि वो उसको run out कर सकता है बोलर के पास एक अधिकार होता है, कि वो उसे क्या कर सकता है, run out कर सकता है, sir, defense महा pack में क्या आता, sir, defense महाँ पैक में आपको CAPF, Assistant Commandant, FCAT, CDS, यह exam इस साल होएंगे, तीन exam, तीनों की preparation एक बार में ही हो जाएगी, यहनि one time preparation हो जाएगी, one time payment में आपकी यह preparation हो जाएगी, very good, भागेशरी, okay, आपने बिल्कुल सही answer दिया, प्रियंका ठाकूर, अजे पॉप्स, आपने भी answer दिया, ठीक है, lay up shot, lay up shot किस से related है, तो lay up shot जो होता है, वो आपका किस से related होता है, basketball से related होता है, कैसा होता, basketball, lay up shot, basketball ध्यान रखेगा, basketball games पे number of questions पूछे जाते हैं, number of questions, okay, basketball game को काफी अच्छे से पढ़ना, क्योंकि मैंने कई बार देखा, number of questions केवल basketball game से ही पूछे जाते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले question के ओर, number of players in basketball game, जल्दी बताएगा, basketball game में, basketball game में किते players होते हैं, Mr. Nikhil Saini Sir, अभी AFOS, group Y और X के लिए कोई बैच नहीं है, हमने शुरू करा था, लेकिन उसमें students का थोड़ा interest कम लगा, इस वज़े से वो हमने बैच को पॉस्पॉन कर दिया, अभी हमाई पास के ओल, F-CAT, CDS, CAPF इसके बैचे से, number of players in the basketball game, तो number of players in the basketball game होते हैं, आपके किते 5, वैसे तो total 15 होते हैं, लेकिन court में जो खेलते हैं न, वो क्या होते हैं, 5 होते हैं, total होते हैं 15, जो interchange होते हैं, जो क्या होते हैं, interchange होते हैं, तो number of players in basketball game, तो होते हैं 5, लेकिन team में किते होते हैं, team में होते हैं 15, टीम में किते होते हैं 15 यह स्प्रिंग ठाकूर आपने सही अंसल दिया भागे शरी बाराज का अंसल नहीं था ओके और देखो एक यह चीज़े फुल कोड शॉर्ट हो कहा जाता जो सीधा उधर से इधर तक फैका जा सकता है चलिए आगे बढ़ते हैं यह question मेरे से थोड़ा गलत हो गया था इसमं एक option है इसमें इसका जो answer है वह क्या होगा आपका Canada होगा रही पूप्शं में Rogers Cup जो है Canada का Grand Slam है देखो Australian Open तो Australia का है French Open, France का Wimbledon और US Open यह चार Grand Slam है लेकिन जो Rogers Cup है आपका Rogers Cup यह आपका किसका है, Canada का है, किसका है, Canada का है, यह मैंसे थोड़ा गलत हो गयता, छीक है, Rogers Cup, यह किसका है, Canada का है, ओके, first Canadian woman, जिसनोंने 50 साल में क्या जीता है, Rogers Cup को जीता है, तो उनका नाम है, Binka N.S.Q., इन्होंने US Open भी जीता है, और Rogers Cup भी जीता है, 2019 में, ध्यान रखेगा, इन पे तक कोशन है, लेकिन इन पे जरूर आएगा, Sophia Cannon पे, Sophia Cannon ने Grand Slam जीता है, अपना पहरा Grand Slam, 21 साल की उमर में, जो Australia में हुआ है, सन 2020 में, ठीक है, उसके बाद, Ashley Barty, कई बारे पूछा जाता है, ये प्लेयर कौन से, कौन से देश से हैं, तो इन चीजों का भी धन रखाए, Ashley Barty ये पहली Australia खिलाड़ी है, जिन्होंने French Open जीता है, 26 सालों में, और Semena Halep ने Wimbledon जीता है, 2019 में, चलिए, अगले कोशन की ओर चलता है, How many countries participated in South Asian Games, ये South Asian Games आपके 2 December को Kathmandu में हुए थे, 1 December से 10 December के बीच Kathmandu में, और इसमें 7 देशों न भाग लिया था, अगर Madal Tally को आपको दिखाऊं इसमें, मैं, Madal Tally को दिखाऊं, भाई, session को like जरूर करते चलना सभी लोग, ठीक है, like करो और share करो, Madal Tally में देखो, तो Madal Tally में इंडिया ने top stand प्राप्त करता, इसमें कौन करते हैं, इंडिया, नेपार, श्री लंका, पाकिस्तान, बंगलादेश, मालदेश और भूतान, यानि साथ देशों न इसमें क्या लिया था, भाग लिया था, आप लोग फटा-फट इनने note करते रहिएगा, इन सबकी PDF आपको comment section में मिल जाएगी, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगले question की ओर, hook pass, hook pass किस से related है, तो hook pass आपका volleyball, या basketball, hockey या football किस से related है, जल्दी से बताएगा इसका answer क्या होगा, hook pass आपका किस से related है, फटा-फट करके बताएगा, hook pass आपका किस से related है, प्रियंगा ठाकू, लवीना, भागे शरी, जल्दी से बताएगा, और जो बच्चे में से जुड़ना चाहते हैं, मैं दुबारा बता रहा हूँ, जिएस विद जिवेश, इस टेलिग्राम ग्रूप में मैं साथ जुड़ जाएगा, इसका answer आपने बताएगा, बास्केट बॉल, तो जी, इसका answer जो होगा, वो आपका होगा, बास्केट बॉल, hook pass आपका किस से related है, बास्केट बॉल से related है, और बास्केट बॉल के जितने यह position है, यह terminology है, वो सारी आपको से screen पर दिखाई दे रही होंगी, ठीक है, बास्केट बॉल से related, ओके, तो इसका answer क्या है, बास्केट बॉल, क्या है इसका answer, बास्केट बॉल, hook pass आप समझ गए होंगे, क्योंकि volleyball में तो ऐसे फैका ही नहीं जाता, Headquarter of UNESCO, UNESCO का Headquarter है, कहाँ है, अभी बताया मैंने आपको, Headquarter कहाँ है, UNESCO का Headquarter कहाँ है, परिस में है, और जैपुर, भागेशरी शायद जैपुर के आसपास की हैं, और शायद प्रेंका ठाकुर भी, जैपुर जो है, इसे UNESCO की World Heritage Site में, हाँ, भागेशरी का ध्यान आ गया, को यानी फ्रांस में, कहाँ पे है, परिस यानी फ्रांस में, हाँ, येस, इस इस टेलिग्राम लिंग, ऊके, फूट एंड एगरिकल्चर और गनाइज़ेशन का Headquarter कहाँ है, तो ये भी आपको मैंने बता, फूट एंड एगरिकल्चर का जो Headquarter है, मैंने आपको बताया तो वो क confused हो गई थी, ओके, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, देखो, actually का है न, जो मैंने अपने student का बना रखा है न, गुरूप, वो है actually private, okay, उसमें, मैं पहले, यह GS with जिवेश से, आप दूसरे गुरूप में add होते हैं, ठीक है, उससे फिर मैं आप लोगों को दूसरे गुरूप में डालता है, क्योंकि एक गुरूप वो private है, और बाकी जिने मैंने admin बना रखा है, तो अगर आप चाहो, अगर आपके पास यह authority हो, तो उस जो मेरा GS with जिवेश वाला गुरूप है, उसको आप क्या कर सकते हैं, उसका public कर सकते हैं, वो मैंने गुरूप private कर रखा है, ध्यान रखो, तो GS with जिवेश से न बच्चे क्या होते हैं, दूसरे गुरूप में ज़्यादा add होते हैं, फिर मैं को उन्हें वहां से link भे पर पांडा का निशान होता है, और जो head garter है वो आपका gland Suzyland है, अचा Suzyland में यह आपका Geneva भी पढ़ता है, जहन रखेगा, Geneva, अचा एक बढ़ा बताओ, simple see, what is the capital of Suzyland, capital क्या Suzyland की, जल्दी से बताए, capital क्या है Suzyland की, फटाफट, मेरे को जल्दी से, हाँ, हैधराबाद को gastronomy वादा मिला, जल्दी से मेरे को बताओ, capital Suzyland की, एक मिनिट के लिए, जल्दी से, जल्दी से बताएगा, burn, जी हाँ, बिल्कुल सही बताया आपने, जो उसकी capital है, वो कौन सी है, burn capital है, ओके, चली अगले question क्यों चलते हैं, सार्क का headquarter का है, फटाफट जल्दी बतेगा, सार्क का headquarter का है, where is the headquarter of सार्क, ओ स्वारी, aim of सार्क, तो सार्क का जो aim है न, देखो, South Asian for regional cooperation, इसी वज़े से, अभी जो ये Corona का वाइरस जो फैल रहा है, Corona का जो वाइरस जो फैल रहा है, हमारे पदा मंतरी ने सभी देशों से इस से बात की, ताकि वो इन चीज़ों से बचे रहे, नेपाल, पाकिस्तान, पाकिस्तान में भी Corona फैल रहा है, वहाँ इंडिया से ज़्यादा है infection, I hope महाँ पे भी न फैल है, इंसान महाँ पे भी है, इंसान यहाँ पे भी है, ठीक है, येस, चलो आगे बढ़ते हैं, Headquarter of International Red Cross, तो International Red Cross का कहां पे है, Geneva में है, कहां पे है, Geneva में है, और Jean Henry Durant, Jean Henry Durant क्या है, इन्होंने Red Cross की स्थाप न करी थी, 1884 में, कब करी थी, 1884 में, ध्यान रखेगा, very good, IOC, ये मेरा देखो, ये YouTube का पे करायवा question है, और ये मैंने बताया था, IOC, International Civil Aviation Organization, इसका Headquarter कहां है, तो इसका Headquarter कहां पे है, Montreal, Canada में है, और ये मेरा YouTube पे करायवा question है, मैं एक हाल से, 11 फरवरी 2020 का, यानि पेपर से केवल 10 दिन पहले कराया था ये question मैंने, 11 फरवरी 2020 को, ये पुराने slides का, मैं उठा के करा रहा हूँ, ताकि आप लोगों को पता लगे, कि यहाँ पे जो content है न, वो up to the level होता है, ओके, goal post, अब अगला question, goal post की किटली length होती है, तो goal post के अगर हम देखें, तो हमारी goal post की जो length होती है, वो किती होती है, अब की, 24 feet होती है, किती होती है, 24 feet होती है, goal post की जो हमारी length होती हो, किती होती है, 24 feet होती है, ध्यान रखेगा, यहाँ पे से into कर ले, यह goal post नहीं दर इदर यह दिख रहा है, चलिए गले question की ओ, which of the following is not associated with football, निमले खित्मे से कौन सा औजे, लवीना, अके, जल्दी सान से बताएगा, which of the following is not associated with the football, निमले खित्मे से कौन सा footballs related नहीं है okay yes rider जो यह आपके जो पहले तीन है न यह सारे footballs है लेकिन जो rider का पहना है आप गोल्फ से related है किसे related है? गोल्फ से related है okay किसे related है? गोल्फ से related है just one minute okay किसे related है? गोल्फ से related है which is the first grand slam each है? देखो पहला grand slam कौन सा होता है? जी यह PDF मिलेगा आपको comment section में ही आपको थोड़े देर बाद PDF मिल जाएगा, okay तो सबसे पहला grand slam कौन सा होता है? चार grand slam हम होते हैं US, French, Australian and Vietnam. तो सबसे पहला जो आपका होता है, four grand slam हम होते हैं, सबसे पहले आपको होता है Australian open, जो आपका January में होता है चीक है? उसके बाद आपका होता है French open, जो May और June में होता है तो Australian open तो हो चुका है French open हो या ना हो, क्योंकि इस Corona की वज़े से इस पर अभी question mark है उसके बाद आपका क्या होता है Wimbledon जो June जुलाई में होता है और उसके बाद आपका होता है US open जो आपका किस में होता है August या September में होता है तो ये सारी चीज इनकी क्या है? ओके? ध्यान रखेगा Grand slam जो घास पे खेला जाता है तो देखो यहां पर मैं बताओ Wimbledon एक मात्र ऐसा है जो किस पे खेला जाता है? घास पे खेला जाता है ग्रास पे खेला जाता है यानि हरी घास पे French open आपका किस पे खेला जाता है? Midty पे खेला जाता है Clay पे खेला जाता है और US Open और Australian Open आपका किस पर खिला जाता हार्ड कोट पर खिला जाता, किस पर हार्ड कोट पर, ओके आगे बढ़ते हैं, ये देखिए, ये कोशन न, आपका न, अभी SSE CGL में आये हैं ये कोशन, कि सबसे Youngest Grand Master कोन है, तो देखो, इसमें ध्यान दखेगा, सबसे Youngest जो Grand Master बने हैं, वो कोन बने हैं, घुकेश, जी घुकेश नामिन का, ये Youngest Grand Master है, क्या हैं, Youngest Grand Master है, इसको ध्यान रखेगा, जी गुकेश ये क्या है youngest grand master है इंडिया के ठीक है maximum time out तो volleyball में किती देर का time out मिलता है तो 2 minute का ही time out मिलता है और 2 बार मिलता है 30-30 second का मिलता है sorry 2 बार मिलता है तो इसमें time out किते मिलता है दो बार के लिए मिलता है volleyball में number of player ये भी F-cat में question आया था number of player in volleyball अगर आप logo ने कि दिया हो तो ये paper में question आया था F-cat 24 February में कि number of players किते होते है volleyball में तो volleyball में okay volleyball में किते player होते है तो volleyball में किते player होते है 6 player होते है ध्यान रखेगा volleyball में किते player होते है 6 player होते है बेहां, यहाँ पर लिखा ना, 1, 2, 3, 4, 5, 6, कितंए होता है, 6 तWh asog już got high generation? और रही वाजिन रखेता है, और रगभी का है, उसमों 2 होता है, national game of Argentina, अब आप सोच लुखेंगे, national game of Argentina, अल्जेना का तो football उने चाहे, लेकिन National Game of Argentina, जो है, वो फुटबॉल नहीं है, यह क्या है? एक गेम है, पैटो, जैसे होकी जैसा गेम होता है, जो घोड़े पे बैटके खिला जाता है, जैसे पोलो का आ जाता है, तो पैटो ऐसा गेम है यह गोड़े बेटके फुटबॉल की तरह खिला जाता है यह है गोड़े बेटके किसकी तरह खिला जाता है फुटबॉल की तरह खिला जाता है ध्यान रखेगा यह आपको PDF आपको मिल जाएगी उसके बाद Uber Cup Uber Cup कौन से sports से related है तो Uber Cup जो है यह Women's का World Championship ह और Thomas Cup आपका किसका है Championship है किसके लिए Men's के लिए और यह कौन से गेम से संबन दीत है जल्दी बताईएगा ओके Uber Cup और Thomas Cup के बारे में बता दिया अब मेरे को गेम के बारे में बताओ कौन से गेम से related है Uber Cup is related to which sport badminton none of the above किस से related है Uber Cup किस से related है जल्दी बताईएगा मैं आपके comment section में आपका वेट कर रहा हूँ आपके answer का ओके Thomas Cup yes this class is also for CDS if you want to study CDS classes please visit defenseadda at 11 a.m. tomorrow or watch my recorded session Uber Cup is related to the badminton Uber Cup is related to the badminton okay Thomas Cup is related to the men Uber Cup is related to the women okay no okay that is badminton competition है यह badminton competition it is a badminton competition okay मैंने check भी कराई से मैंने कहीं गलत ना बता दूँ okay next is अब देखो यहाँ पर कुछ चीज़ें बता रहा हूँ ज़रा ध्यान द्यान से सुनता रहना Lawrence 2020 World Sports Award दिये गयते है जनली ही खतम करूँगा जरा ध्यान से सुन ले जगा यह दिये गयते है सारे अभी करा दूँगा Lawrence World Sports Award तो World Sports Award जर्मनी में 17 फर्वरी को और्गनाइज किये गयते है इसमें जो Basketball Legend जिसको 2020 का Sport Award दिये गया उनका नाम है Dick Nodzit जो 21 साल के carrier के बाद जिन्होंने कह लिया है करा है जर्मनी की F13F Formula Racing की driver ती Sophia Flores उन्होंने इसमें comeback करा है इनका accident हो गया था ओके देखा ना Crash India Accident Macau Circuit उसके बाद बात करें Sachin Tendulkar, Sachin Tendulkar को जो Award मिला है इंडियन Cricket Master लॉरस Moment of the Award 2020 का मिला है क्योंकि 2011 में जो World Cup जीता था इसलिए Sachin Tendulkar को लॉरस Moment of the Award 2020 मिला है यह PDF आपको मिलेगी डोंट वरी लॉरस World Sportsman of the Year तो यह दो परसन को मिला है एक तो लियोनी मैसी को मिला है अब दूसरा किसे मिला है लुईस हैमिंटन लियोनी मैसी आपका football से related है लुईस हैमिंटन आपका F1 Formula 1 racing से related है ओके आगे बढ़ते हैं लॉरस World Award Sportswoman यह महिलाओं में किसे मिला है ओके महिलाओं में किसे मिला है यह ओके जैहिंद ओके महिलाओं में मिला है अमेरिका की है यह इनका नाम है सामयन बाइल्स और इन्होंने 30 Olympic medal और World Championship medal को जीत रहागा 3rd most decorated gymnast हैं यह थर्ड most decorated gymnast हैं जी हाँ बिलकुल इन डाटा को चलता रहिएगा ओके Lawrence World Team of the Year तो यह South Africa की टीम है क्योंकि South Africa की रभगी टीम ने रभगी वर्गी वर्ड गप जीता था जो आपका कहां पर हुआ था जापान में हुआ था जो आपका कहां पर हुआ था जापान में हुआ था इस वज़े से उसे Lawrence World Team of the Year मिला है लॉरेस Breakthrough of the Year मिला है लेटन अमेरिकन यह पहले लेटन अमेरिकन है जिन्होंने पहले लेटन अमेरिकन यानि South America continent के पहले से सेक्लिस्ट है जिन्होंने टू डे फ्रांस को जीता है उनके इनका नाम क्या है एगन ब्रेनल और यह कहां से है Columbia Breakthrough यानि पहली बार आगे देखते हैं Disability में Disability में अर जी बिलकुल सेशन को शेयर कर देना कल इसे भी अच्छा डाटा दूँगा Disability में किसे मिला औसका नामास्टर यह विकलांग है लेकिन इनने देखो क्या जबल्दस बोड़ी बना रखे पैरा ओलंपिक रोवर और कॉस कंट्री स्कियर है यह ओके ओसका नामास्टर अरुणी वास इन्हा को भी मिलना चाहिए थीक है और चलो इस कोशन का आंसर दो फट जल्दी बताओ इसका आंसर प्टाफट भाग गशरी आजय जल्दी जल्दी बताओ इसका आंसर जल्दी से बते हैं इसका आंसर क्या होगा यह ठक गए आप सभी लोग session खतम कर दें session को खतम कर दें ओके जी यहां बिलकुल Switzerland, Lossamay Lossamay, Lossamay Switzerland, Switzerland में FIH Federation of International Hockey का headquarter है, Narendra Bhattar इसके president है और नीदेर लेंड की Iwade Gode को क्या मिला है FIH की Player of the Year का वार्ड मिला है Rani Rampal को World Athlete का वार्ड मिला है Rani Rampal को World Game Athlete of the Year का वार्ड मिला, यह पहली हो की किलाडी है, दोनों ही चीज़े हैं इसमें ठीक है, उसके बाद FIH Man के बाद, यह पहली बार एक भालते पुरुष को मिला, जो 1999 से यह अवार्ड शुरू रहा है, मनपरीच सिंग को, उसके बाद First Ever Kalo Ice Game Championship किस ने जीती है, तो Ladakh Scout ने जीती है, और यह कहां पर हुआ था, NDS Indoor Stadium में हुआ था, और यह पहली बार ऐसी हुई है, Ladakh Scout ने यह गेम जीता है, ओके Head Trick, सबसे कम उमर में जिस ने लिए है, उसका नाम है पाकिस्तान के Solar Air Pace में, नसीम शा ने लिए है अब आगे बढ़ते हैं, अगला question, ICC Women विच टीम प्रेजेंटेड, ICC Champions Trophy, तो ICC Champions Trophy, जो है एक सेकंड, ICC Champions Trophy, जो है वो प्रेजेंटेड कहां पर होगी, तो South Africa में हुआ है, ठीक है और लेकिन दुबागे बस इंडिया की टीम उसमें हार गई थी, ठीक है आगे बढ़ते हैं राजी, राम और जोई सेल्स परी किस्से, तो इन्हों ने क्या है, Australian Open जीता है पुरुष यूगल में, यानि Men's Double में इन्होंने क्या जीता है Australian Open को जीता है, उके उसके बाद who became the goodwill ambassador of Indian ये question irrelevant है, छोड़ दीजेगा है सौरा गांगुली को परस्ताफ दिया गया था, लेकिन अब उन्होंने ये से सुविकार भी नहीं किया था और Olympics पर भी confusion mark लगा है, आगे बढ़ते हैं Australian Open tennis, तो ये किसने जीता है Sophia Cannon ने जीता है, मैंने भी थोड़ी देर बहले आपको पता है, 2019 ICC, Man Emerging Cricketer of the Year किसे मिला है तो ये मैस कारण, Lesher Bank ने, Lesher Chang ने मिला, Labus Chang को मिला है ये कहां के है, Australia के है, ये कहां के है, Australia के है तो आज मैं आपको sports के लगबग करा रहा हूँ, कौन सा ऐसा खिलाड़ी है जिसके last Asian game gold miller, okay stamp use की गई है तो ध्यान से सुनेगा, चुन्नो को सवामी, ये 1962 में Asian games हुएते हैं, Bangkok में उनके लिए क्या शुरू किया गया है, stamp, एक dark ticket जारी किया गया है, okay very good, चलो, number of players in rugby team, जल्दी answer बता उसका अम एक हाल से final question है okay, number of players in rugby team, तो rugby team में देखो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा किते हैं, 14 होते हैं, 15 होते हैं, जल्दी बताइगा 14 होते हैं, 15 होते हैं, जल्दी बताइगा, rugby player में लगबी team में हमेशा 15 player होते हैं, ध्यान रखेगा लगबी team में हमेशा किते player होते हैं, 15 player होते हैं, किते होते हैं, 15 हाँ जो defend करता हैं, उनके पास 15 होते हैं, जो attack करता हैं, उनके पास 14 होते हैं, ध्यान रखेगा ओके 15 प्लेयर ओके और यह काट पांडू में हुआ था यह आपको मैं करा चुका हूँ बागी भाई अगर आप लोगों को लगता है कि अड़र 24-7 डिफेंस अड़र आपको काफी कुछ प्रोवाइड करा सकता है तो प्लीज इस ओफ़र का लाब उठाइए पावर रतो अफ थ्री कोचिंग फ्रॉम होम जिसमें आपको 20% आपको स्टेडी मेटेरियल पर डिसकाउंट मिलेगा थ्री मन्स एक्स्टर मिलेगा और फ्री एबुक्स मिलेगी आप कोड यूज करेगा U191 और आपको डिसकाउंट मिलेगा U191 दुबार से लिख देता हूँ गलते मत करना U191 code को यूज करना और आपको विजिट करना इस्टोर अड़ा और आपको जो उनसा भी प्रोडक्ट या कोई सा भी को live classes प्रचेस करने हो आप प्रचेस कर सकते हैं ओके टेलिग्राम का लिंक यह है अजे GS with एक सेकंड दुबार से लिख देता हूँ GS with जिवेश जो मेरे ग्रुप के जरा मेंबर हैं वो जरस चीज का दियान रखेगा GS with जिवेश इस ग्रुप को आप जोइन कर लिजेगा ओके चलो तो सबको में तब से भाई घर पे रहो अच्छे से पढ़ो लिखो और इस बार सिलेक्शन लो अभी बहुत अच्छा टाइम है कई तुम्हें जाना नहीं अपने माता पिता के साथ समय वेतीत करो अपना पू